Hello friends, welcome to our YouTube channel. दोस्तों आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ पतली स्टेप वाली कुर्ती कैसे बनाई जाती है, जिसमें मैं आपको बहुत बारीकी से इसकी कटिंग और इसकी जो स्टिचिंग है वो आपको कंप्लीट बताऊंगा और बहुत आसान तरीके से मैं आपको सिखाने की कोशिश करूंगा। और दोस्तों साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूं, अगर आप सिलाई का शौक़ रखते हो, घर बैठ के सिलाई सीखना चाहते हो तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो। स्क्रीन पर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पर कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। तो दोस्तों अब शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीखते हैं कुछ नया। तो दोस्तों इस तरह से जो पतली स्टेप वाली कुर्ती होती है, इसकी जो कटिंग है कैसे करनी है, उसके लिए सबसे पहले आपने कपड़े को ऐसे बिछा लेना है। ये देखिए, ये जो कपड़ा है ना, आप देख सकते हो मेरे पास ये कपड़ा है, बड़े अर्ज का कपड़ा है और ज़रूरी नहीं है कि बड़े अर्ज का ही बनाना, आप छोटे अर्ज में भी बना सकते हो। कपड़े को आपने ये देखिए, ये डबल तय में कपड़ा है, इस प्रकार से मैंने रखा हुआ है। तो कपड़े को सबसे पहले आपने इस प्रकार से फोल्ड करना है। ये देखिए, इसको मैंने ऐसे फोल्ड कर रखा है। अब दोस्तों सबसे पहले जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है वो होता है मेज़रमेंट। तो ये देखिए, इसकी जो टोटल जो मेज़रमेंट है वो मैं आपको बता देता हूँ। इसकी जो लंबाई है वो है बयालीस इंच, सीने का जो तैयार नाप है, जो छाती का नाप है तैयार, वो है नौ इंच, कमर इसकी आठ इंच है, हिप साइज इसका साढ़े नौ है, घेर इसका रखना है बीस इंच और गला इसका आगे पीछे से हम रखेंगे सात इंच। तो सबसे पहले आपको कपड़े को कैसे बिछाना है, ये देखिए, ये कपड़ा ये डबल है, आप देख सकते हो। तो आपको सबसे पहले शुरुआत करनी है नीचे से। तो नीचे से शुरुआत करने के लिए जो घेर है ना इसका बीस इंच, तो सबसे पहले इसका घेर नापेंगे। तो ये देखिए इस प्रकार से, ये जो ऊपर के दो कपड़े ना किनारी वाले, यहाँ से आपको डेढ़ इंच का मार्जिन रखना है, जो कि हमारे जो चाक में फोल्ड हो जाता है। और इसके बाद आपको घेर रखना है, इसका घेर इसका बीस है तो बीस का आधा कितना होता है दस, ये दस इंच पे आपको निशान लगाना है। और इस निशान के आधार पर आपको ये देखिए इस प्रकार से ऊपर के दोनों कपड़े पकड़ लेने और इस प्रकार से इसको आपने इस तरह से रखना है। इस कपड़े को मैंने इस प्रकार से सेट कर लिया है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले एक निशान लगाना है नीचे इस प्रकार से। कपड़ा कहीं से अगर छोटा है बड़ा हो तो निशान लगा के वो बिल्कुल कंप्लीट हो जाता है। छोटा बड़े कपड़े को आप कट कर सकते हो। अब इसके बाद दोस्तों नीचे अगर आप तुरपाई करना चाहते हो तो ढाई इंच मार्जिन रखो, सिलाई करना चाहते हो नीचे तो आप इसमें डेढ़ इंच या फिर एक इंच मार्जिन रख सकते हो। तो मैं इसमें करूँगा नीचे तुरपाई, तो ढाई इंच का मार्जिन लूँगा मैं नीचे। ये देखिए, ये इसका घेर है, घेर इसका टोटल कितना है, घेर इसका बीस और बीस का आधा कितना होता है दस इंच। ये दस इंच पे मैंने निशान लगा दिया है, ठीक है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं इसकी लंबाई की। तो इसकी लंबाई है वो है फोर्टी टू यानी कि बयालीस इंच। तो इस जगह से आपको निशान लगाना है, ये देखिए बयालीस, आप देख सकते हो ये बयालीस इंच है। तो बयालीस की जगह आप साढ़े बयालीस पर निशान लगाएं। ये देखिए आधा इंच एक्स्ट्रा रखना होता है मार्जिन के लिए, बिल्कुल सीधा निशान लगाना है।
अब दोस्तों इसके बाद बात करते हैं, क्योंकि इसका जो पीछे से गला बन रहा है वो है सात इंच, तो डीप गला बन रहा है। तो डीप गले में सिंपल फार्मूला ये होता है कि आपको जो तीरा रखना होता है वो रखना होता है छः इंच। छः इंच पे आपको निशान लगाना है, क्योंकि डीप गला जब बनता है तो उसमें क्या होता है कि आपका जो तीरा होता है अपने आप एडजस्ट हो जाता है। तो छः इंच का जो है हमारा फार्मूला है, बिल्कुल सिंपल फार्मूला है। छः इंच आपको रखना है इसका तीरा, और आर्म होल आपको लेना है आधा इंच बढ़ाकर साढ़े छः। ये साढ़े छः पे मैंने निशान लगाया है इस प्रकार से। इसकी जो पूरी की पूरी मार्किंग है बिल्कुल एक नॉर्मल सूट की तरह होगी। तो पूरी मार्किंग पहले कर लेते हैं। ये देखिए आर्म होल से जस्ट नीचे ढाई इंच पे एक निशान लगाना होता है, जो कि मैं काफ़ी सारी वीडियो में बता चुका हूँ, जिसे हम लोअर ब्रेस्ट और अपर ब्रेस्ट बोलते हैं। कमर की शेप देने के लिए आपको निशान लगाना है पंद्रह इंच पर, और हिप का जो मेजरमेंट होता है जनरली इक्कीस या फिर बाईस इंच पर हम लगाते हैं। तो इक्कीस भी रख सकते हो, साढ़े इक्कीस भी रख सकते हो, बाईस भी रख सकते हो, हर किसी की अपनी चॉइस होती है। लेकिन जो आमतौर पे जो हम चाक का जो निशान रखते हैं, हिप का जो निशान रखते हैं, वो रखते हैं इक्कीस इंच पर। तो इक्कीस इंच पे मैं निशान लगा लेता हूँ। अब सारे मार्किंग करेंगे। सबसे पहले जो सीने का तैयार नाप है वो है नौ इंच, तो इस जगह से नौ इंच पे निशान लगेगा। कमर का जो तैयार नाप है वो है आठ, तो इस जगह से कमर है जो आठ इंच पे निशान लगेगा। हिप का जो तैयार नाप है वो है साढ़े नौ, तो ये साढ़े नौ पे मैं निशान लगा देता हूँ। और इसका जो घेर है बीस इंच, जो कि मैंने पहले से निशान लगा रखा है। अब इन सभी निशानों को आपस में आपने स्केल की मदद से इस प्रकार से मिलाना है। अब दोस्तों ये जो ढाई इंच के नीचे जो मैंने निशान लगाया था ना, अब इस निशान को आपने बिल्कुल सीधा नहीं लेके जाना, इसको हल्का सा अंदर की तरफ आधा इंच के करीब आपने इसको घुमाव देना है, ताकि जो आर्म होल में बिल्कुल भी झोल नहीं आए। इसके बाद दोस्तों वही हमारा फार्मूला जो हम हर सूटों में रखते हैं, यहाँ से आपको डेढ़ इंच के एक दूरी पर निशान लगाना होता है और यहाँ से आपको इस प्रकार से घुमाव देते हुए नीचे की तरफ आना है, ठीक है। और इसके अलावा आप इसमें एक्स्ट्रा मार्जिन जितना रखना चाहो, एक इंच डेढ़ इंच रखना चाहो उतना रख सकते हो। ये देखिए लगभग डेढ़ इंच के करीब मैं मार्जिन ले रहा हूँ, बिल्कुल सीधा। अब फ्रेंड्स आपको जैसे नॉर्मल सूट की कटिंग की जाती है उसी प्रकार से इसकी कटिंग करनी है। ये देखिए बिल्कुल सीधा मैंने काटा है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर तिरछा करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर पतली स्टेप लगेंगी तो यहाँ से तिरछा काटने की आपको ज़रूरत नहीं है। ये कट लगाने का मतलब है कि इतना नीचे से फोल्ड होगा। इस कट का लगाने का मतलब ये है कि यहाँ तक आपकी फिटिंग की सिलाई आएगी। दोस्तों इसमें सोचने वाली जो बात है वो ये है कि इसमें आगे और पीछे के दोनों पार्ट बिल्कुल मैंने बराबर काटे हैं। ऐसा नहीं कि पीछे का पल्ले को मैंने बड़ा काटा है या फिर आर्म होल से इसको मैंने छोटा बड़ा काटा है, बिल्कुल बराबर आपको काटना है। अब इसमें जो मेन काम है दोस्तों वो है पतली स्टेप हमने इसके अंदर बनानी है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर बनाना है कि सांचा। तो सांचे को बनाने के लिए आपको क्या करना है, इधर से आपको एक निशान लगाना है पौने तीन इंच पर, ठीक है। ये पौने तीन इंच पर एक निशान लगाना है, बिल्कुल सीधा इसको नीचे ड्रॉ करना है आपको।
और इसका जो गला बनेगा दोस्तों आगे पीछे का बिल्कुल बराबर बनेगा। तो गला हम इसका रखेंगे कितना, सात इंच। ये सात इंच पे आपको निशान लगाना है बिल्कुल सीधा। तो एक सांचा बना लेना आपको इस प्रकार से, जैसे ये सांचा मैंने बनाया है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, अब आपको आना है इस तरफ, यानी कि मुड्ढे की तरफ, आर्म होल की तरफ। यहाँ से आपको दोस्तों एक निशान लगाना है। कितनी दूरी पर निशान लगाना है, आपको निशान लगाना है चार इंच पर। ये देखिए, और ये जो मैंने निशान लगाया है इस निशान को आपने इसमें जाके मिलाना है। ये देखिए इस तरह से बिल्कुल सीधा इसको मैंने करा है। आप चाहें तो इसमें हल्की सी शेप भी दे सकते हो। तो शेप देने के लिए इसमें हल्का सा इस प्रकार से बस हल्का सा कर्व देना होता है आपको। ये देखिए इस प्रकार से, ये देखिए हल्का सा कर्व देना चाहो तो कर्व दे सकते हो, सीधा रखना चाहो तो सीधा भी रख सकते हो, वो आपकी चॉइस पर डिपेंड करता है। तो मैं इसमें हल्का सा कर्व दे देता हूँ, ये देखिए। तो दोस्तों इस प्रकार से आप देख सकते हो जो हमारी स्लीवलेस वाली जो कुर्ती होती है, पतली पट्टी वाली जो कुर्ती होती है, उसकी कटिंग मैंने कर ली है। अब दोस्तों जो मेन इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट काम है, ये देखिए, इसको पहले मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। इसको अभी संभाल के रखते हैं क्योंकि स्लीव्स तो इसके अंदर लगेगी नहीं। ये देखिए इसके दोनों पल्ले आगे और पीछे के आप देख सकते हो। इस प्रकार से इसका जो लुक आपको कुछ नज़र आएगा। ये जो मैंने मार्क कर रखे हैं, कोई सा भी पल्ला आप आगे पीछे रख सकते हो, बिल्कुल बराबर है, कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है। अब जैसे ये देखिए इसकी जो मैंने कटिंग कर रखी है ना ये वाली, अब इस कटिंग के आधार पर आपको इसमें सबसे पहले इस गले को ही बनाना है। तो गले को बनाने के लिए आपको क्या करना है, आपको इसमें आप बुकरम यूज़ करना चाहो तो बुकरम यूज़ कर सकते हो, अगर आप इसमें पेपर फोम यूज़ करना चाहो तो पेपर फोम भी यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों गले को बनाने के लिए आप देख सकते हो मेरे पास ये बुकरम है, इस बुकरम को मैंने लिया है। इस बुकरम को दोस्तों सबसे पहले आपने इस प्रकार से डबल कर लेना है क्योंकि इसके आगे पीछे के गले एकदम बिल्कुल बराबर रखेंगे। इस बुकरम को रखना है नीचे और ये जो मैंने शेप दे रखी है ना, इस शेप के ऊपर इसको आपने इस प्रकार से रखना है बुकरम के ऊपर। और यहाँ से आपको ये देखिए इस प्रकार से निशान लगाने हैं जो गले की शेप है, ये देखें। अब ये जो मैंने निशान लगाया है इस निशान पर आपको करनी है कटिंग। अब जैसे हम गले की कटिंग करते हैं ना, यहाँ से आपको लगभग एक सवा इंच के करीब मार्जिन रखना है। तो आप देख सकते हो इस प्रकार से ये जो है हमारा गला आपको नज़र आ रहा होगा। जो एक्स्ट्रा बुकरम है उसको हम बाद में कट कर लेंगे। अब दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, तो गले तो हमारे कट चुके हैं। अब आपको जो है इसके अंदर स्टेप लगानी है ना, तो स्टेप लगाने के लिए आपको क्या करना है इस चीज़ का आपको विशेष तौर पर ध्यान रखना होगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो जो इसमें जो स्टेप पट्टी लगेगी वो मैंने बना ली है। अगर आप एक इंच रखना चाहो तो एक इंच बना लो, अगर इससे भी पतली बनाना चाहो तो इससे पतली बना सकते हो, जो कि बहुत आसान है। ये देखिए इस प्रकार से इसकी मैंने प्रेस भी कर ली है। अब इसको लगाना कैसे, इसके लिए दोस्तों ये देखिए गले को भी मैंने सेट कर लिया है। बहुत आसान है गले को इस प्रकार से सेट करना, नॉर्मल गले की तरह इस गले को हमने सेट कर लिया है।
अब सबसे पहले आपको उस कपड़े की ज़रूरत पड़ेगी जो इसमें से हमने यहाँ से अलग करा था। ये देखिए, ये जो कपड़ा था ना तो ऊपर से अलग करा था, इसको बिल्कुल इसके साथ रखना है, एकदम इसके साथ जोड़ना है। अब आपको उठाने क्या है, अब आपको उठाना है स्टेप। ये देखिए एक स्टेप है ये वाला, ठीक है। अब इस स्टेप को आपने इसके साथ रखना है, बिल्कुल इसके पास। ये देखिए जितनी इसकी लंबाई है ना, यहाँ तक बिल्कुल इसके पास रखना है। और यहाँ से आपको लगभग आधा इंच का जो है गैप छोड़ना है, यानी कि आधा इंच का आपको मार्जिन इधर से छोड़ना है। वो दोस्तों क्यों छोड़ना है, क्योंकि अभी यहाँ पर जो साइड में ये जो जगह है ना ये वाली, यहाँ पर आपको उरेब पट्टी भी लगानी है, तो आपको आधा इंच इधर इसको दूर रखकर इस स्टेप को यहाँ पर रख लेना है। इसी प्रकार से एक स्टेप जो ये वाला है, इसको भी आपने इसके साथ बिल्कुल रखते हुए ना, ये देखिए इधर से आपको आधा इंच का जो है इस प्रकार से मार्जिन छोड़ना है। और यहाँ पर आपको इस प्रकार से निशान लगा लेना है। ये देखिए ये निशान आपको इस प्रकार से लगा लेना है, जितने भी आपके स्टेप आपने बनाने हैं। अब ये जो मैंने निशान लगाया दोस्तों, यहाँ से आपको इस प्रकार से इसको कट करना है। ये देखिए, ठीक, यानी कि स्टेप जो है हमारे इस प्रकार से आपको नज़र आ रहे होंगे, ये दो स्टेप में, ठीक है, एक इधर और एक इधर। अब इस स्टेप को किस प्रकार से लगाना है, तो देखिए एक पल्ले को उठा लेते हैं इस वाले को, ठीक है, और ये स्टेप है हमारा। अब इस स्टेप को आपने ऐसे कैसे रखना है, देखिए इसके पास रखा, बिल्कुल इधर से आधा इंच का गैप दे दिया, ठीक है, और एक गले को उठा लिया, बिल्कुल सेंटर में रखा इसको। और ये देखिए इधर से जो एक्स्ट्रा बुकरम है, इस एक्स्ट्रा बुकरम को भी यहाँ से कट कर लेते हैं। इधर से भी इस एक्स्ट्रा बुकरम को आपको कट कर लेना है, इसको बिल्कुल सेंटर में रखते हुए, ये देखिए। और एक स्टेप है जो ये वाला, इस स्टेप को आपने इस तरफ रख लेना है, इस तरह से देखें, इधर से आधा इंच का मार्जिन लेकर आपको चलना है। और ये देखिए आप इस प्रकार से देखें, एक स्टेप मैंने इधर रखा, इधर से आधा इंच की दूरी पर, एक स्टेप मैंने इधर रखा आधा इंच की दूरी पर, गले को उठाया, बिल्कुल सेंटर में रखा, और यहाँ से आपको सिलाई की स्टार्टिंग करनी है। और कैसे लगानी है सिलाई, आइए चलते हैं मशीन पर। दोस्तों यहाँ पर आपको एक कट लगाना होगा, ठीक है। कट लगाने के बाद जब आप इस गले को अंदर की तरफ ऐसे फोल्ड करोगे तो ये देखिए जो आपकी पट्टी होगी ना ये वाली, ये पट्टी आपके अंदर इसकी सिलाई के साथ एडजस्ट हो जाती है। अब आप इसमें चाहें तो ऊपर सिलाई लगा सकते हो, सिलाई नहीं भी लगानी तो कच्ची सिलाई लगा सकते हो, या फिर इसको आप अच्छी तरह से प्रेस कर सकते हो। तो दोस्तों एक तरह से ये जो एक तरफ का जो गला हमारा बन चुका है। अब मैं आपको बताता हूँ कि दूसरी तरफ आपको इसे कैसे अटैच करना है। तो दोस्तों आप देख सकते हो इसमें एक तरफ हमारे स्टेप्स लग चुके हैं। अब पीछे की तरफ यानी कि दूसरे हिस्से में अगर आपको स्टेप लगाने तो बहुत ही आसान है, कुछ भी मुश्किल काम नहीं है। ये देखिए ये इसका एक दूसरा हिस्सा है पीछे वाला। अब देखिए इसको मैंने सीधा रखा हुआ है, इसके ऊपर आपने ये जो स्टेप्स है ना ये वाले, एक को तो इधर रख लेना है, ठीक है, और एक को आपने इधर रख लेना है। वही आधा इंच का इधर से गैप देना है। देखिए इधर से आपको आधा इंच की दूरी रखनी है और इसके ऊपर आपने इस गले को ऐसे रख लेना है, ठीक है, और बिल्कुल आसानी से सिलाई लगानी है। आपका आगे पीछे का गला बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो इस प्रकार से आगे पीछे जो स्टेप्स मैंने लगा लिए हैं, ये इसका अंदर का हिस्सा है। आपको स्टेप में बिल्कुल फिनिशिंग नज़र आएगी क्योंकि बिल्कुल गुम तरीके से स्टेप्स को मैंने बनाया है। अब आते हैं दोस्तों इसमें इस एरिए पे, यहाँ पर हमने लगानी है उरेब पट्टी। तो उरेब पट्टी जैसे हम नॉर्मल लगाते हैं, ये देखिए ये उरेब पट्टी है मेरे पास। उरेब पट्टी के लिए दोस्तों आपको जो उरेब पट्टी लेनी है इस प्रकार से एक उरेब पट्टी ले लें, इसको आपने डबल कर लेना है यहाँ से, और यहाँ पर जो एक्स्ट्रा आधा इंच का मार्जिन रखा था ना, यहाँ से आपने इसको डबल करते हुए ऐसे कैसे सिलाई लगानी है। और सिलाई लगाने के बाद ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा ये आपका अंदर की तरफ चला जाएगा, यहाँ पर आप तुरपाई कर सकते हो। कैसे होगा ये आपको मैं समझाता हूँ मशीन पर। तो दोस्तों आपको चार जगह उरेब पट्टी लगानी है। एक तो ये हो गया, एक इसका ये वाला एरिया हो गया, और इसी प्रकार से दो एरिया पीछे के हैं। तो मैं केवल आपको एक एरिया में बता देता हूँ, बाकी तीन एरिया में सेम टू सेम उसी प्रकार से आपको उरेब पट्टी लगानी है। एक उरेब पट्टी लें, इसको इस प्रकार से पकड़ें, डबल कर लें और यहाँ पर रखें, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास ऑलरेडी आधा इंच का मार्जिन है, तो यहाँ से इसको आपको सिलाई की स्टार्टिंग करनी है। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आपको इस कपड़े पे उरेब पट्टी को जो है इस तरफ मार्जिन करते हुए सिलाई लगानी है। जो भी एक्स्ट्रा उरेब पट्टी इधर से कट कर लें, इधर से जो उरेब पट्टी है ना ये वाली, अब इसमें दोस्तों इसको आपने इस प्रकार से अंदर फोल्ड करना है और इसको ऐसे अंदर फोल्ड कर लेना है। अब इसमें आप चाहें तो सिलाई लगा सकते हो, अगर आप चाहें तो यहाँ पर तुरपाई भी कर सकते हो। फिलहाल मैं आपको यहाँ पर सिलाई लगा के दिखा देता हूँ, बाकी आप चाहें तुरपाई भी यहाँ पर कर सकते हो। जो भी एक्स्ट्रा धागे हैं इनकी कटिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों केवल एक हिस्से में मैंने आपको उरेब पट्टी लगा कर दिखा दी, इस तरह से आप उरेब पट्टी लगा सकते हो। फिलहाल इसमें मैंने सिलाई लगाई है, आप तुरपाई भी कर सकते हो। तो चारों हिस्सों में उरेब पट्टी लगाने के बाद फिर इसकी फ़िटिंग करते हैं, और फिटिंग कैसे होगी वो मैं आपको बताऊंगा, पहले उरेब पट्टी में लगा लेता हूँ। तो दोस्तों चारों ही जगह मैंने उरेब पट्टी लगा ली है। उरेब पट्टी लगाने के बाद अब इसमें आपको करनी है फ़िटिंग। फिटिंग के निशान आप देख सकते हो मैंने इसमें ऑलरेडी लगा लिए हैं। जो मेन मुद्दा है दोस्तों वो ये है, ढाई इंच आपको नीचे इधर से जो है ऊपर की तरफ हल्का सा घुमाव दे के इस प्रकार से सिलाई लगानी है। तो इसमें आपको जब फिटिंग की सिलाई लगा लोगे उसके बाद इसका जो साइड से चाक और घेर आपको फोल्ड कर लेना है। मेन मकसद था दोस्तों वो थी इसकी कटिंग और गले को कैसे सेट करना है वो मैंने आपको बता दिया है। कंप्लीट करने के बाद पहनने के बाद कैसा लुक आता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो पहनने के बाद इसका जो लुक है कुछ आपको इस प्रकार से नज़र आएगा। बहुत पतली हमने पट्टी बनाई है, अगर आप इसमें चौड़ी पट्टी लगाना चाहो तो दो इंच के करीब चौड़ी पट्टी भी आप इसमें लगा सकते हो। ये इसका आगे से लुक है। अब इसका मैं आपको पीछे से भी लुक एक बार दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये इसका पीछे से लुक है। आगे पीछे जो दोनों गले हैं बिल्कुल सेम है।
और दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको पतली पट्टी वाला एक जो कुर्ती होती है इसकी कैसे कटिंग की जाती है, कैसे इसको बनाया जाता है आपको सिखाया। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। चैनल पर पहली बात प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.